अस्सलाम वालेकुम। आज Fezi's Foods शो में आज बहुत ही मज़े की रेसिपी लेकर आए हैं। shaljam के साथ हम बनाएंगे आज का सालन। तकरीबन एक किलो के लगभग हमें चाहिए होंगे shaljam, बटर चाहिए होगा सर्विंग के लिए। इसको हम एक साइड पे रख देंगे। हम लेंगे जिंजर तकरीबन एक इंच का टुकड़ा ग्राइंड कर लेंगे। Salt, red chilli powder, turmeric powder लेंगे, साथ में लेंगे गरम मसाला पाउडर। इनके अलावा जिन चीज़ों की ज़रूरत है इसमें शामिल है हरा धनिया, मीडियम साइज़ का ऑनियन और बड़े साइज़ का एक पोटैटो चाहिए होगा। अगर आप दो लेना चाहें तो मीडियम साइज़ के ले सकते हैं। गार्लिक चाहिए होगा, पालक चाहिए होगी एक प्याली, एक प्याली चाहिए होगी मेथी की पत्तियाँ। साथ में लेंगे तकरीबन हाफ के chicken जो कि बॉयल करके अच्छे से इसको हम एक साइड पे रख लेंगे यखनी के साथ। सबसे पहले हम क्या करेंगे कि अपनी जो वेजिटेबल्स हैं इनका छिलका उतार के अच्छे से इनको वॉश करके फिर इनको करेंगे चॉप। साथ में ऑनियन को भी और आलूओं का छिलका उतार के इनको भी हम चॉप कर लेंगे। पीलर की मदद से हम आहिस्ता आहिस्ता इस तरह से हल्का हल्का ऊपर से दबाते हुए छिलका उतारते जाएंगे। सारा छिलके उतारने के बाद हम फिर हम इनको वॉश करेंगे। इसके बाद करेंगे बारीक बारीक चॉप। पहले हम सारी सब्जियों का जिनका छिलका उतारना है वो सारे छिलके उतार के इनको वॉश कर लेंगे। अब हम करेंगे चॉप सारी सब्जियां। पहले ऑनियन को कर लेते हैं, इसके साथ हम ग्रीन चिली को मोटा मोटा चॉप कर लेंगे। चिलीज़ और ऑनियन को चॉप करने के बाद हम पैन को गरम करेंगे। इसके अंदर ऐड करेंगे हम तकरीबन हाफ कप ऑयल। ऑयल गरम करने के बाद हम ऐड कर देंगे ऑनियंस। ऑनियन को दो से तीन मिनट तक मीडियम फ्लेम पे हम फ्राई करने के साथ साथ हम शामिल करते जाएंगे गार्लिक और जिंजर।
कलर चेंज होने के बाद हम फिर साथ में शामिल कर लेंगे अपने स्पाइसेस। तकरीबन एक टेबल स्पून मैंने सॉल्ट लिया था, three quarter red chilli powder लिया था और half table spoon turmeric powder लिया था। तकरीबन दो तीन मिनट तक फ्राई करने के बाद शामिल कर लेते हैं उबली हुई chicken. देसी मुर्गी जिसको हम केज्ड हैन भी कहते हैं, जिनके अंडे खाए जाते हैं, तो वो मैं हमने लेके तकरीबन हाफ़ इसको बॉयल करके रखा हुआ था। गोश्त जो अभी हम शामिल कर लेंगे मसाले के अंदर, लेकिन जो यखनी है वो थोड़ी देर बाद जब हम वेजिटेबल गलाएंगे उस वक़्त हम यूज़ करेंगे। इसको रख देते हैं एक साइड पे। मसाले के अंदर हम अपने chicken को अच्छी तरह से पकाएंगे, तकरीबन आठ से दस मिनट तक इसकी भुनाई करेंगे। जब तक हमारा chicken और मसाला तैयार होता है, साथ में हम अपनी वेजिटेबल चॉप कर लेते हैं। सबसे पहले हम चॉप करेंगे आलू, तकरीबन हाफ हाफ इंच का टुकड़ा हम आलू का कर लेंगे और इसके साथ फिर हम चॉप करेंगे अपने Turnip. Shaljam हम थोड़े बारीक चॉप करेंगे, आलू थोड़े से हम बड़े साइज़ में चॉप करेंगे। Shaljam बहुत जल्दी गल जाती हैं, इसलिए इनको बहुत मोटा या बहुत ज़्यादा भी बारीक करने की नहीं ज़रूरत, तकरीबन हाफ हाफ इंच के टुकड़े हम इस तरह से कर लेंगे। वेजिटेबल तकरीबन हमारी सारी चॉप हो चुकी है। इसको एक साइड पे रख के हम चेक कर लेते हैं हमारी chicken कहाँ तक फ्राई हुई है। तो इसको अगर पकाते हुए हमें पानी की ज़रूरत महसूस हो तो थोड़ा सा पानी ऐड करते हुए हम इस तरह से चमचा हिला के तो सारे मसाले को पकाएंगे ताकि खुशबू आने तक अच्छे से हमारा chicken भी भुन जाए। फिर शामिल करेंगे अपनी ग्रीन चिलीज़ जो हमने चॉप करके रखी हुई थी वो ऐड कर देते हैं।
तकरीबन आठ से दस मिनट लगेंगे हमारा मसाला और ये chicken तैयार होते हुए। फिर इसके बाद हम शामिल करेंगे अपनी वेजिटेबल, पोटैटो और Turnip. अच्छे से हम इस तरह से मिक्स कर लेंगे। मिक्स करते हुए तकरीबन लगेंगे आठ से दस मिनट हमारे जो है shaljam और आलू गलने में। साथ हम शामिल कर देंगे पत्ते जो हमने पालक के चॉप करके रखे हुए थे और ग्रीन मेथी। तो ये देखिए हमारी तकरीबन वेजिटेबल तो गल चुकी है। अभी हम इसको चेक करते हैं हिला के। चमचे की मदद से आप हिलाएंगे, फिर आप इसमें शामिल कर लेंगे गरम मसाला पाउडर और साथ ही डाल देंगे हरा धनिया। तकरीबन हाफ कप के लगभग मैंने चॉप करके रखा हुआ था। हरा धनिया डालने के बाद अच्छी तरह मिक्स करके तकरीबन दो से तीन मिनट तक हम कवर करके रखेंगे ताकि अच्छे से ये सारी चीज़ें जो है मिक्स भी हो जाएं और इनकी खुशबू भी आने लगे। इसके बाद हमारा सालन तैयार है। अल्हम्दुलिल्लाह से हमारा सालन बिल्कुल तैयार है। अब हम बटर के साथ इसको करेंगे सर्व। साथ में आप मकई की रोटी या दूसरा प्लेन फ्लावर की रोटी आप यूज़ कर सकते हैं या तंदूर की रोटी भी ले सकते हैं। उम्मीद करती हूँ आज का जो रेसिपी का आइडिया आपको पसंद आया होगा। अच्छी अच्छी कमेंट के साथ दुआओं में याद रखना। किसी अगली वीडियो में ज़रूर मिलेंगे और अपने फैमिली और फ्रेंड के साथ ज़रूर शेयर करना। जो चैनल पे नए आने वाले हैं प्लीज़ जाने से पहले सब्सक्राइब ज़रूर करना ताकि हर आने वाली वीडियो आप तक मिलती रहे। ओके, अल्लाह हाफिज़।